Gkguru YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, दर्पण टू पॉइंट ज़ीरो जो Android application लॉन्च हुआ है, जिसने हमारे R I C T machine को रिप्लेस किया है, उसमें पिछले वीडियो में हमने देखा था कि उसमें लॉगिन कैसे होना है और बाद में C B S transaction deposit का आप कैसे कर सकते हैं, उसका रिपोर्ट कैसे जनरेट कर सकते हैं। जो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वो आप हमारे चैनल में जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। आज की हम बात करें तो आज हम देखेंगे कि R I C T machine में बैग ओपन कैसे होता है और उसमें भी खास करके जो दो ऑप्शन दिए गए हैं, या तो वर्चुअली डेटा जो है वो फेच करके बैग ओपन होगा या वर्चुअली डेटा अवेलेबल नहीं होता है तो हम उसमें मैन्युअली भी बैग ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में खास हम मैन्युअली बैग ओपन करके देखेंगे और उसके बाद बात करें तो आर्टिकल की डिलीवरी कैसे करनी है वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। सबसे पहले हमने डे बिगिन कर लेना है और उसके बाद जो हमारा जो मेन टास्क है वो शुरू होता है। पहला हम बैग ओपन करेंगे, तो उसके लिए हम डिलीवरी टैब में बैगिंग में जाएंगे और उसके बाद वहाँ पर हमें बैग ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे हम क्लिक करेंगे तो उसमें हमारा बैग नंबर है वो पूछेगा कि हमें कौन सी बैग वो रिसीव करनी है। तो जो जो भी बैग आपने आपको अकाउंट ऑफिस से मिला है तो उसका नंबर या तो आप मैन्युअली भी इंसर्ट कर सकते हो या और वहाँ पर स्कैन भी कर सकोगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो वर्चुअल डेटा अवेलेबल नहीं है, नहीं रिसीव हुआ है, उसकी एरर आ रही है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको जो अकाउंट ऑफिस से बी ओ स्लिप मिला हुआ है, बी ओ स्लिप में वो बी ओ स्लिप का जो नंबर है वो पूरा नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना पड़ेगा। एक बात यह है कि उसमें स्कैनर का उपयोग नहीं दिया गया है, तो आपको पूरा नंबर जो है वो हाथ से ही लिखना पड़ेगा, जो कि काफ़ी मतलब वो लंबा नंबर है, वो आपको ध्यान से एंटर करना पड़ेगा। अगर वर्चुअल डाटा आपको मिल जाता तो ये कोई दिक्कत नहीं थी, जो कि पूरा डेटा वो वर्चुअली आपके मोबाइल में रिसीव हो जाता। अभी हमने यहाँ पर जो बीओ स्लिप का नंबर डाल के एंटर कर दिया है, तो ऐसा फॉर्म हमारे पास खुल जाएगा जिसमें पहले ही आर्टिकल नंबर हमें पूछेगा। तो उसमें हमारा हमें जो आर्टिकल बैग से फिजिकली मिले हैं वो आर्टिकल का हमें नंबर एंटर करना है। यहाँ पर दो तरीके हैं आपको आर्टिकल नंबर एंटर करने के, या तो आप मैन्युअली कीबोर्ड से भी एंटर कर सकते हो। अगर आपको कीबोर्ड से एंटर नहीं करना है तो उस उसमें आप स्कैनर का भी उपयोग कर सकते हैं। हम यहाँ पर दोनों तरीके से एक बार ट्राई करेंगे। जो मैन्युअली डाटा मिला है उसके लिए आपको कौन सा आर्टिकल कैटेगरी का है वो भी यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। एक बार स्कैनर का हम उपयोग करके भी आपको दिखा देते हैं कि वो स्कैनर से कैसे मतलब वो स्कैन होगा। हम जैसे ही आर्टिकल के सामने वो स्कैनर रखते हैं तो पूरा नंबर यहाँ पर आप देख सक देख सकते हो, ऑटोमेटिक आ जाएगा। हमें बाद में आर्टिकल का टाइप जो है वो सिलेक्ट करना है और ऐड का बटन जो है वो प्रेस कर लेना है। तो बस ऐसे ही हमें जो भी कैटेगरी का आर्टिकल हमें जो फिजिकली मिला है उसको आपको ऐड करते जाना है। मानो अगर यहाँ पर आप कैटेगरी देख सकते हो जिसमें parcel, letter, speed post inland, E M O, V P parcel, V P letter, S P C O D, business parcel C O D वगैरह का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। अगर आप वी पी एल सिलेक्ट करते हो तो उसमें वो अमाउंट जो है वो भी आपको मैन्युअली फिल करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको यहाँ पर जो है वो डेटा वर्चुअली नहीं मिला है। अगर डाटा आपको वर्चुअली रिसीव हो गया होता तो इसकी कोई मतलब ज़रूरत नहीं होती। वैसे ही आपको सी ओ डी अगर आर्टिकल आपने रिसीव किया है तो उसकी भी अमाउंट आपको मैन्युअली एंटर करनी है। तो ऐसे ही आप सारे आर्टिकल एक बार रिसीव कर ले, जो मतलब ऐड कर ले, उसके बाद हमें और भी चीज़ जैसे कि अगर कैश रिसीव हमने की है कोई बैग में तो उसकी अमाउंट भी आप यहाँ पर कैश रिसीव जो लास्ट में सेव से पहले का जो ऑप्शन है cash receive from account office उसमें डाल सकते हैं। और और कोई डॉक्यूमेंट अगर आपको मिला है तो वो डॉक्यूमेंट नेम का जो ऑप्शन है उसमें आप डॉक्यूमेंट का नाम वगैरह कुछ लिख सकते हो। और इस तरह से आप मैन्युअली पूरा बैग जो है वो सेव बटन पर क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली ओपन कर सकते हैं। यहाँ हमने सारे आर्टिकल स्कैन कर दिए तो हम यहाँ पर अभी सेव बटन पर क्लिक करेंगे।
जी हमने जैसे ही सेव बटन पर क्लिक किया वो बैग ओपन का मैसेज आ गया है। तो इस तरह से बैग ओपन हो जाता है। अभी हमारा दूसरा जो काम है डिलीवरी सेक्शन का वो शुरू होता है। तो हमें डिलीवरी सेक्शन में जाके जो भी कैटेगरी का आर्टिकल हमने रिसीव किया है वो उसमें देखना है। वो कैटेगरी में हमारे यहाँ पर सिर्फ रजिस्टर था, तो आप देख सकते हैं रजिस्टर आर्टिकल में वो दिखा रहा है और उसके बाद हमें उसका रिमार्क जो है वो अपडेट करना है। मेरे केस में यहाँ पर पार्टी ने वो रिफ्यूज़ किया है, तो मैं रिफ्यूज़ का रिमार्क कुछ इस तरह से लगाऊंगा। पहले रिटर्न टू सेंडर सिलेक्ट करेंगे, बाद में रिफ्यूज़ का रिमार्क वो हमें शो करेगा। उसके बाद हमें वो सबमिट का बटन जो है वो प्रेस करना है और कंफर्मेशन दे के हम यस करेंगे तो रिटर्न हमारा यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। और ऐसे ही हमें बाकी जो सारे आर्टिकल हमने बैग में रिसीव किए हैं उसका यहाँ पर हमें रिटर्न लेना है। और इसके लिए आप देख सकते हैं कि कौन कौन से रिमार्क यहाँ पर अवेलेबल है। वो रिमार्क लगा के अगर वो डिलीवर है तो हमें पहले डिलीवरी का रिमार्क सिलेक्ट करके वो उसका लोकेशन वगैरह सेट करके आप वो डिलीवर भी दिखा सकते हैं और रिटर्न है तो रिटर्न इस तरह से दिखा सकते हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ज़्यादा वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.